ये उन दिनों की बात है जब मैं समीर कॉलेज में एडमिशन के लिए पहली बार साइंस कॉलेज गया था। उस दिन मैं बहुत ही खुश था, क्योंकि हर किसी की तरह मेरे लिए भी कॉलेज का बिल्कुल नया अनुभव था। स्कूल से दूर कॉलेज की वो आज़ादी, वो नए लोगों से मिलने की उत्सुकता, खुलकर जीने की आज़ादी और दिल में लिए कई उमंगें, मेरी मुस्कुराहट और चेहरे की चमक से साफ़ बयां हो रहा था। ये सब सोचकर मैं बहुत ही खुश था। जुलाई का महीना चल रहा था, चारों ओर हरे भरे पेड़ पौधे, चारों ओर हरियाली छाई हुई थी। उस पर वो धीमी धीमी बारिश का होना और ठंडी हवाओं का चलना, ऐसा लग रहा था मानो प्रकृति भी मेरे आने का स्वागत कर रही हो। सच में कॉलेज का वो दिन बिल्कुल सुहाने सपने जैसा था जो उस दिन सच हुआ था। मुझे पहले दिन से ही उस कॉलेज से एक लगाव हो गया। कुछ तो बात थी उस कॉलेज में जो मुझे मेरे आने वाले सुनहरे यादगार पल देने वाला था। मेरा एडमिशन हो गया था और मैं कॉलेज भी जाने लगा था। पहले ही दिन से मुझे कई अच्छे दोस्त मिल गए। मुझे जब भी मौका मिलता था कैंटीन में जाकर गर्मा गर्म समोसे और चाय की चुस्की लेकर प्रकृति का आनंद लेता था, जो मुझे सुकून देता था। फिर एक दिन मैं अपनी क्लास खत्म कर कैंटीन की ओर जा रहा था, तभी मैंने दूर खड़ी एक लड़की को देखा। उस लड़की का चेहरा तो मैं ठीक से देख नहीं पाया, पर उसके वो हवा में लहराते हुए बाल और सुंदर ग्रीन सलवार ने मुझे कुछ देर के लिए उसकी तरफ़ आकर्षित ज़रूर किया। मैंने सोचा कि उसे ठीक से देखा जाए, पर इतने में ही वो अपनी क्लास में चली गई। पर इतना ज़रूर जान गया था कि वो लड़की कंप्यूटर साइंस की स्टूडेंट है। फिर कुछ दिन के बाद जब मैं अपने दोस्तों के साथ खाली क्लास में बैठकर खिड़की से ठंडी हवाओं और हल्की बारिश का आनंद ले रहा था, तभी मेरी नज़र एक लड़की पर पड़ी। बारिश में भीगी हुई वो लड़की, उसके सुंदर गोरे चेहरे पर बारिश में भीगे काले बाल बहुत ही आकर्षक लग रहे थे। तभी मेरी नज़र उसके सलवार पर पड़ी और मुझे याद आया कि ये तो वही लड़की है जिसे मैंने कुछ दिन पहले कैंटीन के पास में देखा था। मैं भागता हुआ क्लास से नीचे उतर कर कॉलेज के मेन गेट के पास पहुँचा, क्योंकि मुझे उसे करीब से देखना था। पर अफसोस, मेरे जाने से पहले ही वो जा चुकी थी। उसके बाद से तो जैसे मेरी आँखें सिर्फ़ उस लड़की को ही ढूंढा करती थीं और हर लड़की में मैं उसकी ही तलाश करता था। फिर वो दिन आ ही गया, वो गुरुवार का दिन था। सुबह के करीब साढ़े दस बज रहे थे। वैसे तो मैं हमेशा कॉलेज दस बजे तक ही पहुँच जाया करता था, पर उस दिन थोड़ी देर हो गई थी। पर कहते हैं ना, जो होता है अच्छे के लिए होता है। जब मेरी उस लड़की से पहली मुलाकात कॉलेज के पार्किंग एरिया में हुई, जहाँ वो अपनी स्कूटी पार्क कर रही थी और मैं अपनी बाइक पार्क कर रहा था। उस दिन मैंने पहली बार उसे पास से देखा। मेरी दिल की धड़कन ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगी। वो लड़की इतनी सुंदर थी और उसके चेहरे में इतना आकर्षण था कि मैं सब कुछ भूल कर बस उसे ही देखता रहा। मेरी नज़रें उससे हटी ही नहीं और दूर जाने तक मैं उसे देखता ही रहा। उस दिन से मेरी लाइफ पूरी तरह से बदल गई, क्योंकि उस दिन के बाद से मैं सामान्य दुनिया से प्यार की खूबसूरत दुनिया में आ गया था, जो बहुत ही खूबसूरत थी। उस दिन के बाद से मुझे दुनिया और भी खूबसूरत लगने लगी। मैं जब भी उसे देखता था, ऐसा लगता था बैकग्राउंड में म्यूज़िक चल रहे हो ऐसा महसूस होता था जैसे मैं हवाओं में उड़ रहा हूँ। सच में वो फीलिंग बहुत ही सुंदर होती है, जिसे शब्दों में बयां करना मुश्किल है। उस दिन से मुझे कॉलेज जाना और भी अच्छा लगने लगा, क्योंकि कॉलेज में अब कोई और भी था, जिससे मेरा दिल लग गया था। दिन बीतते गए। इसी तरह जब मैं एक दिन उसके क्लास के बाहर खड़ा था तो उसकी सहेली ने उसकी ओर इशारा करते हुए उसका नाम पुकारा, जिससे मुझे ये पता चला कि उसका नाम हीना है। तब से ही हीना नाम मेरे लिए दुनिया का सबसे सुंदर नाम बन गया, क्योंकि अब मेरे दिन की शुरुआत हीना के नाम से होती थी और रात भी हीना के नाम पर ही खत्म होती थी। अब मैं भी एक सच्चे आशिक की तरह अपना और हीना का नाम अपने डेस्क और अपनी कॉपी पर लिखने लगा था। ना जाने क्यों, पर हीना का नाम मुझे अपने नाम के साथ जोड़ने में अब बहुत खुशी मिलती थी। हीना जब भी मेरे पास से गुजरती थी, मेरे दिल की धड़कन बढ़ने लगती थी, पर अंदर ही अंदर एक अजीब सी खुशी मिलती थी और दिल में गिटार बजने लगते थे। धीरे धीरे ही सही, पर अब हीना को भी एहसास होने लगा था कि मैं उसे देखता हूँ। फिर एक दिन मैं कुछ दूर खड़ा, उसे चुपकी नज़रों से देख रहा था, साथ ही अपने दोस्तों से भी बात कर रहा था। हीना भी मुझसे कुछ दूर खड़ी अपनी सहेलियों से बात कर रही थी। इसी बीच हीना ने भी मुझे देखा और हम दोनों ने पहली बार एक दूसरे को देखा। धीरे धीरे ही सही पर कुछ सकारात्मक चीज़ें होने लगी थी, जो एक प्यार की पहली निशानी होती है, जैसे कैंटीन में एक निश्चित समय पर हमेशा की तरह मिलना, सुबह पार्किंग का एक फिक्स टाइम पर रोज का मिलना और कॉलेज की छत पर दोस्तों के साथ वो मस्ती करना। ये सब कुछ यह दर्शाता था कि अब मेरे और हीना में कुछ तो कनेक्शन बन रहे थे, जिसे ना वो समझ पा रही थी, ना ही मैं। वक्त बीतता गया और ठंड का मौसम भी आ गया। एक दिन जब मैं सुबह सुबह कॉलेज के गार्डन में धूप में अपने दोस्तों के साथ बैठकर बुक पढ़ रहा था, तभी मेरे एक दोस्त ने मुझसे कहा कि समीर, तुम्हें कोई देख रहा है। मैंने उससे पूछा, कौन देख रहा है? तो दोस्त ने मुझे अपने दाएँ तरफ़ देखने को कहा। जब मैंने अपने दाएँ ओर देखा तो मैं थोड़ा स्तब्ध रह गया और अचानक से मेरा दिल ज़ोर से धड़का, क्योंकि वह कोई और नहीं बल्कि हीना ही थी, जो कि अपनी सहेलियों के साथ बातें कर रही थी। जैसे ही मैंने हीना को देखा तो उसने भी मुझे मुस्कुराते हुए देखा। गुलाबी सलवार और खुले बालों में उसका यूँ प्यार से मुस्कुराना उसकी खूबसूरती को और भी बढ़ा रहा था। उस दिन हीना की आँखों में कुछ ऐसी बात नज़र आ रही थी, मानो कि जैसे वो कुछ कहना चाहती हो। अभी तक तो मैं ही उसे छुप कर देखा करता था, पर उसने भी मुझे देखा तो मैं अंदर ही अंदर खुशी से झूम रहा था। अभी तक तो हम जब भी मिलते थे तो बस आँखों ही आँखों में बातें होती थी, पर कभी हीना से बात करने की हिम्मत नहीं हुई। पर अब मैंने फैसला कर लिया था कि यही सबसे अच्छा मौका है हीना से बात करने का, दोस्ती करने का। अगले दिन मैं कॉलेज ये सोचकर गया कि आज तो बात करना ही है तो आज मैं कॉलेज जल्दी चला गया और कॉलेज की पार्किंग से कुछ दूर ही उसका इंतज़ार करने लगा, क्योंकि सुबह का समय सबसे अच्छा था, वो अकेली होती थी और आसपास भी ज़्यादा कोई नहीं होता था। कुछ मिनट के बाद ही हीना आ गई। मैं पहले तो थोड़ा घबराया, पर खुद को रिलैक्स कर बात करने के लिए आगे बढ़ा। मैंने हीना को हेलो कहा, उसने भी जवाब में हाय कहा। मैंने पूछा, कैसे हो, सब कैसा चल रहा है लाइफ में? तो इस पर हीना ने कहा, ठीक ही हूँ, बस स्टडी को लेकर थोड़ा टेंशन है। इस पर मैंने भी कहा कि स्टडी का टेंशन तो मुझे भी है, पर आप तो कंप्यूटर साइंस वाले और मैं साइंस वाला, आपको तो ज़्यादा टेंशन होगी ही। इस पर हीना ने मुस्कुराते हुए मजाकिया अंदाज में कहा, अच्छा तो तुम्हें कैसे पता मैं कंप्यूटर साइंस की स्टूडेंट हूँ? तुम मुझे नोटिस करते हो ना? फिर मैंने कहा, नहीं, ऐसी बात नहीं है। मैंने कई बार आपको कंप्यूटर साइंस डिपार्टमेंट की तरफ़ ही देखा है। इस तरह हमारी पहली मुलाकात की बातें बहुत ही सामान्य और सहज थी, जो पूरी तरह कॉलेज लाइफ और स्टडी पर बातें हुई। बिल्कुल एक अच्छे दोस्त की तरह जो कि बहुत अच्छा था। इससे ये पता चल गया कि हीना ना सिर्फ़ दिखने में सुंदर है, बल्कि वो एक अच्छी लड़की है और वो दिल की भी बहुत अच्छी है। इससे ये पता चल गया कि हीना मेरे साथ कंफर्टेबल है। इस तरह हीना और मैं कभी कभी मिलने लगे। धीरे धीरे हम दोनों एक अच्छे दोस्त बन गए और एक दूसरे को अच्छे से जानने और समझने लगे। चार महीने की दोस्ती के बाद देखते ही देखते हीना भी मुझे पसंद करने लगी थी। इसका अंदाज़ा मुझे तब हुआ जब मेरी तबीयत खराब हो गई थी, जिसके कारण मैं चार दिन से कॉलेज नहीं जा पाया था। इस बीच मेरे दोस्तों ने मुझे बताया कि हीना तुम्हारे बारे में कई बार पूछ चुकी है कि तुम कॉलेज क्यों नहीं आ रहे हो। इससे ये पता चलता है कि हीना को भी मेरी फ़िक्र होने लगी है और मेरे ना आने पर वह भी उदास हो जाती थी। वो जानना चाहती है कि मैं कॉलेज क्यों नहीं आ रहा हूँ, क्योंकि उस जमाने में सबके पास मोबाइल फ़ोन नहीं हुआ करता था तो बात करने का कोई दूसरा तरीका नहीं था सिवाय दोस्त के। इस प्रकार मैंने भी यह फैसला ले लिया कि अब इस रिश्ते को आगे बढ़ाने का समय आ गया है और इस दोस्ती के रिश्ते को प्यार का नाम देने का समय आ गया है। फिर मैंने ये फैसला किया कि मैं तेईस नवंबर को अपनी हीना को अपने दिल की बात बता दूँगा, हीना के प्रति अपने प्यार का इजहार कर दूँगा। इन बीते दिनों में मैं और मेरी हीना ने कई खूबसूरत पल साथ में बिताए थे, जैसे कैंटीन में दोस्तों के साथ खूब मस्ती करना तो कभी सारे फ्रेंड्स का मिलकर लॉन्ग ड्राइव पर साथ में जाना तो कभी साथ बैठकर अंताक्षरी और ट्रुथ और डेयर खेलना तो कभी कॉलेज की छत पर मस्ती करना तो कभी लाइब्रेरी में साथ पढ़ना। सच में वो पल बहुत ही यादगार थे। देखते ही देखते तेईस नवंबर का दिन भी आ गया। ये दिन मेरे लिए बहुत ही खास था, क्योंकि इसी दिन मेरा बर्थडे भी था और इसी दिन मैं अपनी हीना को प्रपोज भी करने वाला था। दिल में थोड़ी घबराहट थी और खुशी भी, क्योंकि आज मैं अपने दिल की बात हीना को कहूँगा, अपने प्यार का एहसास अपनी हीना को कराऊँगा। साथ ही मुझे यह जानने को भी मिलेगा कि हीना मुझसे प्यार करती है या सिर्फ़ मैं ही हीना के लिए प्यार को महसूस करता हूँ। मैं सुबह नहाकर तैयार होकर पूजा करके माता पिता का आशीर्वाद लेकर कॉलेज के लिए निकल गया। साथ ही मैंने अपने साथ हीना की पसंदीदा चॉकलेट और केक भी रख लिया, क्योंकि मैं अपना बर्थडे सबसे पहले मेरी हीना के साथ ही मनाना चाहता था। मैं सुबह से पार्किंग एरिया चार में उसका इंतज़ार करने लगा। कुछ देर बाद ही हीना आ गई। मैंने गुड मॉर्निंग विश किया। हीना ने जैसे ही उस दिन मुझे देखा, उसने मेरी बहुत तारीफ़ की और कहा, क्या बात है, आज आप बहुत अच्छे लग रहे हो। साथ ही हीना ने मुझे बर्थडे विश किया। पहले तो मैंने हीना को thank you कहा, फिर मैंने हीना को कहा, हीना मुझे तुमसे कुछ ज़रूरी बात करनी है। इस पर हीना ने कहा, ठीक है, बोलो, क्या कहना चाहते हो? मैंने कहा, यहाँ नहीं कह सकता। तुम अभी class room number thirty nine में मुझसे मिल सकती हो क्या? हीना कुछ सेकंड के लिए रुकी और अपनी घड़ी देखते हुए कहा अच्छा तुम चलो, मैं दस मिनट में आती हूँ। क्योंकि मॉर्निंग में class room number thirty nine में कोई क्लास नहीं लगती थी तो किसी के आने का डर नहीं था। मैं क्लासरूम पहुंचकर हीना का इंतज़ार करने लगा। कुछ देर बाद हीना आ गई। मैंने उसे बेंच पे बैठने को कहा, फिर मैंने एक लंबी सांस ली। फिर मैंने कहा, हीना, आज जो मैं तुमसे कहने वाला हूँ, जो मैंने आज तक तुमसे नहीं कहा, एक ऐसी बात जो मैं बहुत दिनों से कहना चाहता था, पर आज तक तुमसे नहीं कह पाया। हीना, जब मैंने पहली बार तुम्हें देखा था ना, तब से ही तुम मेरी पहली और आखिरी पसंद हो, क्योंकि तुम्हें देखने के बाद मेरी आंखों में बस तुम्हारा ही चेहरा बस गया है। दूसरों के लिए तुम शायद सिर्फ एक लड़की होगी, पर मेरे लिए तुम वो सपनों की परी हो जिसके साथ मैं हकीकत में पूरी जिंदगी बिताना चाहता हूँ। जब भी तुम मुझे प्यार से देखते हुए मुस्कुराती हो ना, तब जी करता है इस मुस्कुराहट के लिए दुनिया की सारी खुशियां तुम्हारे कदमों में लाकर रख दूं। मुझे नहीं पता तुम इन सब बातों को सुनकर मेरे बारे में क्या सोच रही हो।